हेलो फ्रेंड्स मेरी चैनल लर्न एंड मस्ती में आप सब का स्वागत है तो आज की वीडियो जो मैं लाई हूँ यह बहुत ही सिंपल और इजी है बच्चे इसे इंजॉय करके बनाएंगे तो मैं यहाँ पे आपको लेटर क्यू और आर की मदद से आज ड्रॉ करना सिखाऊं है और अब आपको यहाँ पे एक बड़ी सी क्यू बनानी है सिंपल देखो इस तरीके से अब आप कॉपी को सीधी कर लो और यहाँ पे छोटी सी यहाँ पे लाइनिंग करनी है और यह वाले लाइनिंग आपके डबल होगी इस तरीके से और यहाँ पे एक छोटी सी लीप ब करनी है आप देख रहे हो कि मैं ऊपर में थोड़ी सी लाइनिंग चोड़ी हूं आपको वैसा ही करना है और दूसरी साइड भी आपको ओपोजित डारेक्शन में एक आर बनानी है सेम ऐसा ही और बीच वाइनिंग को मैं थोड़ी सी बड़ी कर ली और यहां पर एरेस करके आप असाने से समझ भी सकोगे तो मैं यहां करके दिखा ड़ी हूं यहां पर जिग जाग करते हुए आप थोड़ी सी गास बना देना इस तरिके से और यह वाली एक ट्री बना देरी हूं मैं तो देखो यह हो गया अब मैं इसे आपको कलर करके भी दिखाती हूं तो अब मैं पहले औरेंज कलर ले रही हूं इसे कलर करने के लिए और आपकी प्रोसिस यही होनी चाहिए जैसे मैं हर वीडियो में आपको बताती हूं कि पहले आप ड्रॉ के साइज साइड में बॉर्डर कर लो उसके बाद ही आप अंदर में कलर को फिल करना इस तरीके से यह हो गई अब आप डार्क ग्रीन कलर लो इसकी लीफ को कलर करने के लिए और इसके उपर आप थोड़ी सी लाइट वाली ग्रीन चला दो इस तरीके से और आप ब्लैक कलर लेके पूरी पिक्चर को आपको इस तरीके से बॉर्डर करनी है देखो तो देखा फ्रेंड़्स ही बहुत ही सिंपल ट्रिक्स था आपने देखा कि मैं लेटर क्यू की मदद से बहुत ही इजी वनाईए अब मैं आपको इसे भी कलर करके आपको दिखा रही हूँ तो यहां मैं रेड कलर लिई हूँ इसकी स्कट को कलर करने के लिए और टॉप को क करूंगी मैं येलो कलर से आप चाहो तो अपनी पसंद की कोई भी कलर दे सकतो इसकी ट्रेस में बस आपको प्रोसेस सी भ्यान देनी है कि प्रोसेस आपकी यही होनी चाहिए ताकि कलर बाहर न फैले तो मैं आपको पूरी ड्रॉप कलर करके आपको दिखा रही हूं झाल झाल ये पेड के लिए मैं ब्राउन कलर यूज़ कर रहे हुँ तो आप भी ब्राउन ही देना और इसके बाद आप ब्लैक से इसके साई सेट में आप लाइनिश कर देना इस तरीके से और ट्री के लिए आप पहले यालो कलर यूज करो उसके बाद इसमें आप लाइट ग्रीन दो और उसके बाद आप डार्क ग्रीन लेना इस तरीके से आप ब्लैक से इसे बॉडर कर दो तो देखिया फ्रेंच ये हो गई अब आपको ग्रास में भी इस तरीके से थोड़ी थोड़ी बॉडर करनी है और इसी तरीके से आपको ट्री में भी कर देनी है तो ये बहुत सिंपल तरीके से मैं बताने की koosies की हूँ मैं आसा करती हूँ कि बच्चे इसे मज़े से बना सके और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक कमेंट करें और दुसरों से भी शेयर करें ताकि दुसरे बच्चे भी सीख सकें और अपनी अक्टिविटी को बढ़ा सकें तो फ्रेंड्स अब इजाज़त दीजे और मैं आगे भी आपके लिए इसी तड़ी की अच्छे अच्छी वीडियो लाने की कोसिस करोंगी फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राब करें बेल आइकन को दवाईए ताकि मेरे नेक्ट वीडियो आप तक पहुंसती रहें थेंक यू बाई